आज हम नेक्स्ट त्री नंबर्ज लिखना सिखेंगे यानि जो नंबर दिया गया है उस नंबर के आगे के नेक्स्ट यानि आने वाले तीन नंबर्ज लिखना सिखेंगे ये नंबर हमारा है 5091 ये 91 है 91 के बाद में क्या आता है 92 तो हमारा नेक्स्ट नंबर होगा उसका 5092 अब 92 के बाद 93 उसके बाद का नंबर होगा 5093 93 के बाद 94 5,094 इस तरह से हमने इसके आगे के तीन नंबर्ज लिखे हैं उसके बाद वाला नंबर है 6,276 यहाँ पर क्या है 76 76 के बाद क्या आता है 77 यानि यहाँ पर हम नेक्स नंबर लिखेंगे 6,277 77 के बाद क्या आता है 78 तो हमारा उसके बाद वाला नंबर होगा 6,278 78 के बाद क्या आता है 79 6,279 अब यह है 2,123 उसके बाद का नेक्स नंबर है 2,124 23 के बाद 24 2,125 25 के बाद 26 2,126 यहाँ पर है 11,920 20 के बाद आता है 21 Same आएगा 11,921 21 के क्या बाद आता है next 22 11,922 22 के बाद आएगा 23 11,923 41,860 60 के बाद आता है 61 41,861 41,862 41,863 यह हमें next 3 नंबर लिखेते अब यहाँ पर हमें previous नंबर लिखना है यानि उसके पहले के नंबर लिखना है यह है 3,803 3 के पहले के आता है before या previous 2 तो यहाँ पर होगा 3,802 2 के पहले आता है 1 before या previous 3,801 उससे पहले आता है या 1 है इदर आ जाएंगा 0 3,800 यहाँ पर है 3,994 94 के पहले आता है 93 तो यहाँ पर आएगा 3,993 उससे पहले 3,992 उसके पहले 3,991 पहले पहले के नंबर हमको यहाँ लिखना है जिससे कहा जाता है previous नंबर पिछला नंबर 6,004 उससे पहले होगा 6,003 उससे पहले होगा 6,002 उससे पहले होगा 6,001 77,824 24 के पहले प्रिवियस नंबर होगा उसका 23 तो यहाँ आएगा 77,823 23 के प्रिवियस नंबर होगा 22 77,822 77,821 यहाँ पर है 3,000 3,000 यहाँ पर 0 है 0 के पहले होता है 9 और यह जो है एक कम हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा 2,999 9 के पहले आता है 8 2,998 8 के पहले आता है 7 2,977 तो इस तरह से आज हमने सीखे प्रिवियस नंबर यहाँ उसके पहले के तीर नंबर और नेक्स नंबर यहाँ उसके बाद के तीर नंबर थैंक यू